एवरीवन, आप लोगों का स्वागत है मेरे एक और वीडियो में। आज का जो टॉपिक होने वाला है वो होने वाला है NCERT आधारित science के प्रश्न और उत्तर का सेट नंबर 15, जिसमें हम सब देखेंगे क्वेश्चन नंबर 141 से लेकर के 150 तक। चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं, पर इससे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे और इस वीडियो को लाइक कर लेंगे। 141 क्वेश्चन नंबर, वायु से विभिन्न गैसों का अलग तथा पेट्रोलियम उत्पादों से उनके विभिन्न घटकों का अलग करने की विधि बताइए। तो इसका आंसर हो जाएगा प्रभाजी आसवन। बगल में आप फोटो भी देख पा रहे होंगे। तो प्रभाजी आसवन विधि एक्चुअल में क्या होता है, तो दो या दो से अधिक घुलनशील द्रव, यानी जब दो द्रव आपस में घुल जाए या दो से अधिक द्रव आपस में घुल जाए जिनके क्वथनांक का अंतर 25 के से कम हो, के मिश्रण को पृथक, पृथक मतलब होता है अलग करना, पृथक करने के लिए प्रभाजी आसवन विधि का प्रयोग किया जाता है। यानी पेट्रोलियम से कुछ ऐसे अपशिष्ट पदार्थ को निकालना है तो प्रभाजी आसवन विधि का उपयोग किया जाएगा। बल आसवन फ्लक्स और संघनक के बीच एक प्रभाजी स्तंभ का प्रयोग किया जाता है। तो प्रभाजी आसवन का संबंध अगर आपसे पूछ ले तो आपको बताना है कि पेट्रोलियम उत्पादों के विभिन्न घटकों को अलग करने के लिए प्रभाजी आसवन का प्रयोग हम सब करते हैं, या वायु से विभिन्न गैसों को अलग करने में प्रभाजी आसवन का प्रयोग करते हैं। बस ये इंपॉर्टेंट है आपके लिए। बढ़ते हैं 142वें प्रश्न की ओर। 142वां क्वेश्चन है, अंतरिक्ष यात्री को आकाश का रंग कैसा दिखता है? तो इसका आंसर हो जाएगा काला। जैसे पृथ्वी का रंग नीला दिखता है तो अंतरिक्ष यात्री को आकाश का रंग कैसा दिखता है? काला। अब इसके पीछे क्या कारण है मैं आपको समझाता हूं। जब सूर्य का प्रकाश पृथ्वी के वायुमंडल में प्रवेश करता है तो वह पृथ्वी के वायुमंडल में स्थित गैस के अणुओं, धूल कणों, पराग कणों आदि से टकराता है और फैल जाता है। तो धरती पे तो वो फैल जाता है, तो यहाँ से हम सबको नजर आता है कि वो बैंगनी है, लेकिन अंतरिक्ष में आकाश का रंग काला दिखाई देने का कारण वहां तो ना तो वायुमंडल है और ना ही प्रकाश का परिकिरणन हो पाता है। परिकिरणन मतलब एक्चुअल में होता है कि प्रकाश फैल कितना पा रहा है, तो वो फैल नहीं पाता है, तो वहां पे इस कारण से क्या दिखाई पड़ता है, अंतरिक्ष यात्री को आकाश का रंग काला दिखाई पड़ता है, क्योंकि वहां पे ना तो वायुमंडल है और ना ही प्रकाश का परिकिरणन हो पाता है। प्रकाश तो है लेकिन वो फैल नहीं पाता है क्योंकि वायुमंडल नहीं है। जैसे ये धूप पड़ता है, आप सोचते हैं कि धूप पड़ता है तो फैल कैसे जाता है, तो ये वायुमंडल के कारण भी होता है इसमें। और फैलता है तो कौन सा कलर फैलता है, तो बैंगनी का तरंग दैर्ध्य सबसे कम होता है, इसलिए वो फैल जाता है। तो आसमान यहाँ से देखेंगे यानी धरती से देखेंगे आसमान को तो नीला दिखाई पड़ेगा, लेकिन आप अंतरिक्ष पे जाएंगे तो आपको आकाश का रंग कैसा दिखाई पड़ेगा, काला, क्योंकि वहां पे ना तो वायुमंडल है और ना ही प्रकाश का परिकिरणन हो पाता है। परिकिरणन का मतलब मैं समझा दिया, प्रकाश का फैलना ही परिकिरणन है। तो अंतरिक्ष यात्री को आकाश का रंग काला दिखाई पड़ता है। क्वेश्चन नंबर 143, पीएच स्केल में उदासीन विलयन का मान कितना होगा? तो इसका आंसर हो जाएगा 7। तो 7 किसका पीएच वैल्यू होता है, वाटर का होता है। तो वाटर में कोई स्वाद नहीं होता है, फिर भी लोग बोलते हैं ये मीठा है और खट्टा है।
जबकि ऐसा नहीं है, पानी में कोई स्वाद नहीं होता है, उसका पीएच वैल्यू सात होता है। आइए इस पीएच स्केल को समझते हैं। पीएच स्केल का मान जीरो से चौदह तक होता है। सात से कम का मान अम्लीय विलयन होगा यानी एसिड होगा। सात से अधिक होगा तो वह क्षारीय विलयन होगा यानी बेस होगा। अम्ल स्वाद में खट्टे होते हैं जबकि क्षारक स्वाद में कड़वे होते हैं, ये भी याद रखना है आपको। अब एक लिटमस पेपर आता है तो अम्ल नीले लिटमस को लाल में बदलता है। अगर क्वेश्चन दे दिया कि नीले लिटमस को लाल में बदलता है और ऑप्शन तीन चार दे दिया जिसमें अम्ल भी दे देगा, क्षार भी दे देगा, दोनों दे देगा, तो आपको बस याद रखना है नीले लिटमस को लाल में बदलेगा वो अम्ल होगा, जबकि क्षारक लाल लिटमस को नीले में बदलता है। तो आप देख सकते हैं एसिड के साइड लाल है और बेस के साइड नीला है, तो नीले को लाल में बदलेगा वो एसिड हो गया, जबकि लाल को नीले में बदलेगा वो क्षारक हो गया। स्वाद में अम्ल खट्टा होता है, क्षारक जो है स्वाद में कड़वा होता है। बाकी जीरो से चौदह तक इसका वैल्यू होता है। सात उदासीन हुआ यानी उसका कोई स्वाद नहीं होगा, सात से कम अम्लीय होगा और सात से अधिक क्षारीय होगा। बस इतना याद रखना है। क्वेश्चन नंबर 144, रसायन उद्योग में कौन सा तेजाब मूल रासायनिक माना जाता है? तो इसका आंसर हो जाएगा सल्फ्यूरिक अम्ल। इसका सूत्र आपको याद रहना चाहिए H two S O four है। सल्फ्यूरिक अम्ल का सर्वाधिक उपयोग पेट्रोल रसायन उद्योग में किया जाता है। प्रयोगशाला में गंदगी साफ करने में भी इसका प्रयोग किया जाता है। तो सल्फ्यूरिक अम्ल का सूत्र काफी बार एग्जाम में आता है, प्लस इसका उपयोग भी आता है। तो ये इसका उपयोग ज्यादातर कहाँ पे होता है? रसायन उद्योग में और प्रयोगशाला की गंदगी साफ करने में। क्वेश्चन नंबर 145, खाद्य पदार्थों के परीक्षण हेतु किस रसायन का प्रयोग किया जाता है? तो इसका आंसर हो जाएगा बेंजोइक अम्ल। सूत्र याद रखेंगे C six H five C double O H, ये सूत्र है। बेंजोइक अम्ल क्या है? तो बेंजोइक अम्ल एरोमेटिक कार्बोक्सिलिक अम्ल है। यह हल्के रंगहीन चमकदार क्रिस्टलीय चूर्ण के रूप में पाए जाते हैं। इसके अलावा बेंजोइक अम्ल के सोडियम लवणीय रूप, एक सोडियम लवण रूप होता है, लवण मतलब नमक हुआ, तो सोडियम लवणीय रूप सोडियम बेंजोएट का भी उपयोग खाद्य परीक्षण में किया जाता है। एग्जामिनर फंसाने के लिए बेंजोइक अम्ल ऑप्शन में नहीं दे करके दे देगा सोडियम बेंजोएट। तो सोडियम बेंजोएट एक्चुअल में बेंजोइक अम्ल का ही एक भाग है जो कि सोडियम लवणीय के रूप में प्राप्त होता है। तो इसका भी उपयोग खाद्य परिरक्षण में किया जाता है। सोडियम बेंजोएट का रासायनिक सूत्र क्या है? N A two C seven H five O two होता है। इतना आपको याद रखना है। तो खाद्य पदार्थों के परीक्षण हेतु किस रसायन का प्रयोग किया जाता है? तो इसका आंसर हो जाएगा बेंजोइक अम्ल। Next question, question number one four six, गोताखोरों की सांस लेने संबंधी क्रिया में कौन सी गैस उपयोग की जाती है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑक्सीजन और हीलियम। वो जो गोताखोर पानी में जाता है तो गैस सिलेंडर लेकर जाता है सांस लेने के लिए, तो ऑक्सीजन और हीलियम उसमें भरा होता है।
अब देखते हैं क्या है ये। हीलियम और ऑक्सीजन का मिश्रण गहरी समुद्री में गोताखोरों द्वारा वायु के स्थान पर सांस लेने के लिए प्रयोग किया जाता है। तो आदमी पानी में तो सांस नहीं ले लेगा, हम सब मछली तो है नहीं, ठीक है, मतलब थोड़ा देर ले सकते हैं 10-20 सेकेंड, लेकिन उतना देर तो नहीं ले सकते हैं। इसलिए हीलियम और ऑक्सीजन का मिश्रण लेकर के हम सब गहरे समुद्र में जाते हैं, क्योंकि अधिक दाब पर हीलियम रक्त में काम कम विलय होता है। यहाँ पे कम विलय कर लेंगे आप सब, कम विलय होता है। गोताखोरों द्वारा ऑक्सीजन तथा नाइट्रोजन, कभी-कभी होता है कि ऑक्सीजन तथा नाइट्रोजन का भी उपयोग किया जाता है या ऑक्सीजन, नाइट्रोजन तथा हीलियम का भी उपयोग किया जाता है। तो ये याद रखेंगे आप सब। गोताखोरों की सांस लेने संबंधी क्रिया में कौन सा गैस उपयोगी है? तो ऑक्सीजन और हीलियम उपयोगी है। तो ये जो गोताखोर गया है, ये जो सिलेंडर आप येलो कलर का देख रहे हैं, इसमें कौन सा गैस भरा होगा? ऑक्सीजन और हीलियम। क्वेश्चन नंबर एक सौ सैंतालीसवां, कौन एक अधातु है जो कमरे के ताप पर द्रव अवस्था में पाया जाता है? तो इसका आंसर हो जाएगा ब्रोमीन। चलिए ब्रोमीन के बारे में जानते हैं। तो ब्रोमीन एक लाल द्रव है। ब्रोमीन गहरा लाल भूरा रंग धारित तीक्ष्ण गंध वाला वाष्पशील द्रव है। ब्रोमीन का परमाणु क्रमांक 35 होता है। बी आर इसका सूत्र होता है, ठीक है, मतलब संकेत होता है, बी आर सूत्र नहीं, बी आर संकेत होता है। ब्रोमीन आवर्त सारणी के समूह 17 का सदस्य है, जिसे हैलोजन वर्ग के नाम से भी जाना जाता है। केवल ब्रोमीन एवं मरकरी द्रव कमरे के ताप पर पाए जाते हैं। तो अगर आपसे पूछे, देखिए ये एक्सेप्शन केस है कि एकमात्र अधातु है जो कमरे के ताप पर द्रव अवस्था में पाया जाता है, उसका क्या नाम है? ब्रोमीन। तो ये क्वेश्चन बनता ही बनता है, काफी बार एग्जाम में आ चुका है, क्योंकि ये एकमात्र अधातु है जो कि कमरे के ताप पे यानी रूम टेम्परेचर पे वो लिक्विड फॉर्म में पाया जाता है। इस कारण से ये यूनिक क्वेश्चन बनता है, तो इसका आंसर हो जाता है ब्रोमीन। क्वेश्चन नंबर 148, किस तत्व की कमी को पूरा करने के लिए कीट भक्षी पौधे कीटों को पकड़ते तथा उनका भक्षण करते हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा नाइट्रोजन। इसके एग्जाम्पल है घटपर्णी, जो कि हम सब पहले पढ़ चुके हैं। तो नाइट्रोजन की कमी को पूरा करने के लिए ये ऐसा करते हैं। देखते हैं क्या और एक्सप्लेनेशन में है। कीट भक्षी पौधे प्रायः उस स्थान पे पाए जाते हैं जहां भूमि में नाइट्रोजन की कमी होती है। तो वो अब नाइट्रोजन प्राप्त करने के लिए क्या करेगा? तो नाइट्रोजन की कमी को पूरा करने के लिए यह पौधे कीटों को मारकर उससे नाइट्रोजन युक्त पदार्थ प्राप्त करते हैं। तो ये जो आप फोटो देख रहे हैं उसमें देखिए गैप बना हुआ है, उसमें जैसे ही कोई कीड़ा बैठता है बस वो बंद हो जाता है, जिससे कि उससे नाइट्रोजन युक्त पदार्थ उस पौधे को प्राप्त हो जाता है। कीट भक्षी पौधे की लगभग 440 जातियां का पता लगाया जा चुका है। भारत में यह पौधा कहाँ कहाँ मिलता है? तो दार्जिलिंग में मिलता है, नैनीताल और कश्मीर में पाया जाता है। चलिए एक सौ उनचासवां क्वेश्चन, सिगरेट लाइटर में कौन सी गैस प्रयुक्त होती है? तो इसका आंसर हो जाएगा ब्यूटेन। ब्यूटेन एक ज्वलनशील हाइड्रोकार्बन है। इसका आणविक सूत्र एग्जाम में आता है सी फोर एच टेन है। तो सिगरेट लाइटर में कौन सा गैस प्रयुक्त होता है? ब्यूटेन। अगर आप स्मोक करते हैं तो प्लीज़ स्मोकिंग ना करें, ये बहुत ही हेल्थ के लिए ख़राब है। तो अगर करते भी हैं तो आप छोड़ दें।
चलिए, छोड़ेंगे नहीं छोड़ेंगे वो तो अलग बात है, बाकी मुझे बोलना था तो मैं बोल दिया। इससे रिलेटेड जो है ब्यूटेन से रिलेटेड कुछ उसके भाई बंधु हैं तो उसका भी फार्मूला आप याद कर लीजिए क्योंकि आता है एग्जाम में। तो मीथेन का फार्मूला है सी एच फोर, एथेन का है सी टू एच सिक्स, प्रोपेन का है सी थ्री एच एट, पेंटेन का है सी फाइव एच ट्वेल्व और ब्यूटेन का तो हम सब देख ही लिए सी फोर एच टेन। set 15 का आखिरी क्वेश्चन एक सौ पचासवां, भोपाल गैस त्रासदी किसके रिसाव के कारण हुई थी? तो इसका आंसर हो जाएगा मिथाइल आइसोसाइनेट। भोपाल स्थित यूनियन कार्बाइड इंडिया लिमिटेड की कीटनाशक संयंत्र से मिथाइल आइसोसाइनेट गैस के रिसाव के कारण यह त्रासदी हुई थी। यह बहुत बड़ा घटना हुआ था मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल में। मिथाइल आइसोसाइनेट का सूत्र क्या होता है? सी टू एच थ्री एन ओ है। यह घटना 2 से 3 दिसंबर उन्नीस सौ चौरासी की रात को हुई थी। तो भोपाल गैस त्रासदी किसके रिसाव के कारण हुआ था? मिथाइल आइसोसाइनेट। भारत में बहुत बड़ा ये घटना हुआ था जिसमें हमारे ब्रदर एंड सिस्टर की बहुत ज़्यादा डेथ हो गई थी। तो चलिए, इसलिए मैं फोटो वगैरह नहीं लगाया, मैं देख ही नहीं पाऊंगा। फिलहाल 150 का आंसर हो गया मिथाइल आइसोसाइनेट। तो ये था NCERT आधारित science के प्रश्न उत्तर का सेट नंबर 15, जिसमें हम सब क्वेश्चन नंबर 141 से 150 तक देखें। आगे मिलते हैं set 16 के साथ। ये वाला सीरीज आपको पसंद है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे आप सब, और ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर लेंगे। Thank you so much, bye bye and take care.